जिस मैच का पूरे हिंदुस्तान और श्रीलंका को इंतजार था, अब वो घड़ी खत्म हो गई। अब वो फाइनल मुकाबला इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच में जो होने वाला है ना, उसका टाइम आ गया है दोस्तों। तो मैं आपको बता दूं, Asia Cup 2023 के इस महामुकाबला में आपको आमने सामने इंडिया और श्रीलंका देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पर कौन ऐसी टीम है दोनों में जो भारी पड़ने वाली है इस Asia Cup 2023 के मुकाबले को फाइनली कौन सी टीम जीतने वाली है, ये सब कुछ एक एक करके मैं बताने वाला हूं। और आज सारे खिलाड़ियों के ऊपर डेप्थ एनालिसिस करते हुए ऐसा एडवांस प्रिडिक्शन देने वाला हूं जो आपको इस फाइनल मुकाबले में अच्छे रैंक पर जाने से कोई नहीं रोक सकता। तो अगर आप भी अच्छी विनिंग चाहते हो, अच्छे लेवल पे अच्छे रैंक पे जाना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Asia Cup 2023 का ये आखिरी मुकाबला है जहां पर आमने सामने इंडिया और श्रीलंका आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये जो मैच है ना भाई, ये मैच फिर से are Premadasa stadium Colombo Sri Lanka के अंदर होने वाला है, जहां पे जैसा कि आपको पता ही है यहां पे बारिश का सीजन चल रहा है, मौसम खराब रहता है। तो क्या आज फिर से स्पिनर को टर्न मिलने वाला है या फिर यहां पर पेसर्स अच्छे खासे विकेट्स लेकर जाने वाले हैं? क्या आज बैट्समैन यहां पर एंजॉय करने वाले हैं या फिर बॉलर्स को ज्यादा विकेट्स मिलने वाले हैं? इन सारी चीजों पे बात करने वाले हैं दोस्तों। आज के इस वीडियो में भी मैंने सीबीसी का कंटेंडर बताना है, उसके बाद प्लेयर बैटल और ट्रम्प कार्ड प्लेयर जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। और आज एक यूनिक स्ट्रक्चर पे आपको दो टीम मैं देने वाला हूं, एक सेफ टीम और एक रिस्की टीम, जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा मेगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ये सब कुछ आपको चाहिए ना, तो वीडियो पूरा देख लेना भैया। हो सकता है थोड़ा लंबा ये वीडियो हो जाए, लेकिन उसके लिए घबराना नहीं है, आपको टाइम देना है क्योंकि आखिरी मुकाबला है। यहां पर आपको एक एक खिलाड़ी के बारे में समझना है कि कैसे आप किसको किस कंडीशन में लेके जा सकते हो। तो आज की इस वीडियो में भी मैंने तीन तीन गिववे रखा हुआ है, तीन तीन गिववे रखा हुआ है। और फाइनली एक तो गिववे मैं आपको फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट का देने वाला हूं। तो अगर आप भी विनर बनना चाहते हो फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट का, जाओ फटाफट से एक प्यारा कमेंट करो, जाओ फटाफट से कर दो। उसके बाद दो गिववे का सवाल मैं वीडियो में कहीं भी पूछ सकता हूं और बिल्कुल यूनिक सवाल मैं पूछने वाला हूं और बहुत ही आसान, तो वीडियो पे बने रहना, ठीक है। चलो हम जान लेते हैं दोस्तों, ये जो मैच है ये आर प्रेमादासा स्टेडियम कोलंबो, जैसा कि मैंने बताया, खेला जाने वाला है 17 सितंबर 3 बजे दोपहर कल, यानी कल खेला जाने वाला, ठीक है ना। अब यहां पर यहां पर हम सबसे पहले जानेंगे ODI stats at this venue, particular इस वेन्यू पे पिछले मैचों का क्या रिकॉर्ड है, एक नजर हम उस पे डालेंगे। उससे पहले फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि आप लोगों का लाइक मिलता है ना भाई, आप लोगों का समर्थन मिलता है, प्यार मिलता है तो अच्छा लगता है, तो लाइक तो बनता है, लाइक फटाफट से कर दे। और चैनल पे पहली बार आए हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर से सेट करना, ताकि जब भी मैं कोई फ्रेश वीडियो लाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना जरूरी है, क्योंकि वहीं पे fantasy से रिलेटेड सारे latest updates, final pitch report और फाइनल ओरिजिनल टीम देता हूं, जहां पे आप अच्छे अमाउंट्स को विन कर पाते हैं। तो अगर आप भी अच्छी विनिंग चाहते हो तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो जाओ फटाफट से ज्वाइन कर लो, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में भी टॉप पे पिन किया हुआ है, जहां पे आप बड़े आसानी से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए हम देख लेते हैं दोस्तों, यहां पर टोटल मैचेस अभी तक जो इस ग्राउंड पे खेले गए हैं वो 133 है। यहां पे आप देख सकते हो 133 है। अब बैटिंग फर्स्ट करने वाले ने यहां पे 79 मैचेस को विन किया है, वहीं पे बैटिंग सेकंड करने वाले ने 54 मैचेस को विन किया है। तो ओवरऑल यहां पे देखने को मिल जाएगा कि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो फर्स्ट बैटिंग करना पसंद करेगी, क्योंकि यहां पर फर्स्ट बैटिंग करने वाले को थोड़ा सा ज्यादा एडवांटेज है, ठीक है। अब देखो यहां पर एवरेज स्कोर की बात करें फर्स्ट इनिंग में बैटिंग का, तो यहां पे 246 का है। वहीं पे हाईएस्ट स्कोर इंडिया ने ही 375 रन बनाया था 5 विकेट के नुकसान पे। अब लोवेस्ट स्कोर की बात करें, नीदरलैंड ने 86 रन पे 10 विकेट खो दिए थे। अब यहां पे एक नजर आप स्कोरिंग पैटर्न पे डालेंगे ना भाई, तो यहां पे आप देखेंगे 200 से नीचे 21 बार बना है, वहीं पे 200 और 249 के बीच में 52 बार बना है और 250 और 299 के बीच में 38 बार बना है और 300 से ऊपर यहां पे 22 बार बना है। तो ओवरऑल यहां पे आपको यह समझ में आएगा कि यह पिच बैलेंस होने वाला है, जहां पर बैट्समैन भी इंजॉय करने वाले हैं और विकेट्स भी अच्छे खासे गिरने वाले हैं। तो क्या आज स्पिनर अच्छे खासे विकेट्स लेकर जाएंगे या पेसर, ये सब कुछ आगे आपको समझ में आ जाएगा। चलो दोस्तों, हम एक नजर वेदर रिपोर्ट पर जान लेते हैं, क्योंकि कोलंबो का मौसम खराब है, वेदर रिपोर्ट जानना हमारा जरूरी है। तो देखोगे आप यहां पे 27.2 डिग्री सेल्सियस तापमान नापा गया है, वहीं पे ह्यूमिडिटी 86% है, मतलब नमी यहां पर 86% आपको देखने को मिलेगा और 45% यहां पे बारिश होने के भी चांसेस हैं, ठीक है ना। तो बारिश जब होगी तो क्या स्पिनर्स को फायदा मिलेगा या पेसर्स को, ठीक है ना। हल्की फुल्की अगर बारिश हो जाती है ना तो क्या स्पिनर फायदा ले पाएगा या फिर पेसर, ठीक है ना। ये सब कुछ आगे हम बात करने वाले हैं। चलो आगे बढ़ते यहां पर हम देख लेते हैं रिसेंट मैचेस जो इस ग्राउंड पे हुए हैं उस पर एक नजर डालेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर मुझसे आप बातें करना चाहते हैं ना तो Instagram को फॉलो कर लीजिए, Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है ना, इस वीडियो के। और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लेना, क्योंकि वहां पे भी मैं अपडेट रहता हूं। तो ये दोनों काम कर लो, Instagram को जरूर से फॉलो कर लेना, ठीक है। चलो यहां पर हम देख लेते हैं 15 सितंबर 2023 को बांग्लादेश और इंडिया के बीच में अभी जो रिसेंट मैच हुआ है, देख सकते हो कल जो मैच हुआ है 265 रन पे 265 रन बांग्लादेश ने फर्स्ट मतलब बैटिंग करते हुए बनाया 8 विकेट के नुकसान पे। वहीं इंडिया ने 259 रन पे अपना 10 विकेट फेंक दिया, मतलब कि ये मैच इंडिया हार गई। अब फर्स्ट इनिंग में कितने विकेट गिरे, 6 2 8, ठीक है ना, मतलब पेसर को 6 विकेट मिले और स्पिनर को 2। अब सेकेंड इनिंग की बात करें तो यहाँ पे टोटल 9 विकेट्स गिरे हैं, मतलब टोटल 17 विकेट्स गिरे हैं फर्स्ट इनिंग में। सेकेंड इनिंग में 5 विकेट पेसर को और 4 विकेट स्पिनर को, तो यहाँ पे मतलब 6 6 5 11, 11 विकेट पेसर लेकर गए। अब देखो यहाँ पे 14 सितंबर को पाकिस्तान वर्सेस श्रीलंका का मैच हुआ था। अब पाकिस्तान फर्स्ट बैटिंग करते हुए 252 रन बनाया था 7 विकेट के नुकसान पे। वहीं पे श्रीलंका ने चेस करते हुए 252 रन बना दिया 8 विकेट के नुकसान पर। और DLS method के अनुसार ये मैच को श्रीलंका ने फाइनली विन कर लिया। अब फर्स्ट इनिंग में यहां पर टोटल 7 विकेट्स गिरे थे, वहीं सेकेंड इनिंग में यहां पे 6 विकेट्स गिरे थे, टोटल यहां पे 13 विकेट्स गिरे थे, ठीक है ना। अब यहां पे देखोगे स्पिनर को 6 विकेट्स मिला था और पेसर को यहां पे 7 विकेट, ठीक है ना। अब देखो 12 सितंबर 2023 पे नजर डालेंगे तो इंडिया और श्रीलंका का मैच हुआ था। इंडिया ने 213 रन पे 10 विकेट अपना खो दिया था फर्स्ट बैटिंग करते हुए, वहीं श्रीलंका 172 पे ही 10 विकेट अपना फेंक दिया था। अब फर्स्ट इनिंग में यहां पे 10 विकेट्स गिरे थे, ठीक है ना। उसके बाद सेकेंड इनिंग में वो भी स्पिनर लिया था, फर्स्ट इनिंग में पेसर को विकेट नहीं मिला था। सेकेंड इनिंग में यहां पे पेसर को 4 और स्पिनर को 6, मतलब यहां 10 और 10 20 विकेट्स टोटल गिर गए थे, ठीक है। अब देखो यहां पे 10 सितंबर 2023 को यहां पे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में मैच हुआ था, ठीक है ना। इंडिया ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए 356 रन का एक बहुत ही लंबा स्कोर बनाया था 2 विकेट के नुकसान पे। वहीं पे पाकिस्तान ने सेकेंड बैटिंग करते हुए 128 रन पे अपना 10 विकेट खो दिया था, मतलब बुरी तरह से पाकिस्तान यहां पे पराजित हो गया था। अब फर्स्ट इनिंग में यहां पर 2 ही विकेट्स गिरे थे इंडिया का। उसके बाद सेकेंड इनिंग में यहां पे पेसर्स को 3 और स्पिनर को 5, मतलब कि यहां पे स्पिनर अच्छे खासे विकेट से लेकर सेकेंड इनिंग में गया, तो 8 विकेट गिरा और 2 10 विकेट ही गिरे थे इसमें, ठीक है। तो ये चीज आपने देख लिया। अब इसके अकॉर्डिंग आप थोड़ा सा अनुमान लगा सकते हो कि आगे इस मैच में क्या होने वाला है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते, आगे यहां पर बढ़ते और यहां पर हम दोस्तों देख लेते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स। जब ये दोनों टीम आमने सामने होती है तो इनका रिकॉर्ड्स क्या होता है वो जानना हमारा जरूरी है। उससे पहले दोस्तों रिक्वेस्ट करूंगा, join our Telegram channel, link in description and first comment, फटाफट से ज्वाइन कर लो, ठीक है। देखो हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पिछले 10 मैचों की बात करें तो पिछले 10 मैचों में इंडिया ने 9 मैचेस को विन किया, सिर्फ एक मैच को लॉस किया है, ठीक है ना। वहीं पर श्रीलंका ने सिर्फ एक मैच को विन किया और 9 मैच को लॉस किया है। तो इसके अकॉर्डिंग यहां पे देखा जाए तो इंडिया का पल्ला श्रीलंका के ऊपर बहुत ही ज्यादा भारी है, ये चीज ध्यान में रखना।
अब देखो यहां पर bowling stats of last 4 matches की बात करें तो यहां पे आप देखेंगे पिछले 4 मैचों में पेसर को 26 विकेट्स मिले हैं टोटल। फर्स्ट इनिंग में 12 और सेकंड इनिंग में 14, दोनों इनिंग्स के लिए पेसर यहां पे अच्छे खासे विकेट्स लेके जा सकते हैं, ठीक है ना, वो भी मौसम के अकॉर्डिंग। अब वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। स्पिनर्स की बात करें तो यहां पर टोटल 34 विकेट्स मिले हैं, ठीक है ना, 4 मैचों में, ठीक है। अब फर्स्ट इनिंग में 15 और सेकेंड इनिंग में 19, तो दोनों इनिंग्स के लिए यहां पे स्पिनर अच्छे खासे विकेट्स आपको लेते हुए दिखेंगे। अब देखो यहां पर अगर हल्की फुल्की बारिश होती है ना भाई, उसके बाद अगर मैच स्टार्ट होता है ना, तो यहां पे स्टार्टिंग ओवर में पेसर्स को अच्छा मूवमेंट मिल सकता है, स्विंग कराने में बहुत ही ज्यादा हेल्प पेसर को यहां पे मिलने वाला है। तो स्टार्टिंग ओवर में फर्स्ट इनिंग में स्टार्टिंग ओवर में अच्छे खासे विकेट्स पेसर लेकर जा सकते हैं, इस चीज को ध्यान में रखना है। सेकेंड इनिंग के लिए उस सिनेरियो में सेकेंड इनिंग के लिए स्पिनर अच्छे खासे विकेट्स लेकर जा सकते हैं। अगर ओवरऑल यहां पर अगर पिच बढ़िया रहा, मौसम एकदम बिल्कुल सही रहा, तो फर्स्ट इनिंग में स्पिनर हावी हो सकते हैं, ये चीज ध्यान में रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर बढ़ते हैं और यहां पर हम सबसे पहले इंडिया का प्लेइंग 11 देख लेते हैं। तो इंडिया के प्लेइंग 11 में रोहित शर्मा और शुभमन गिल ये दोनों ओपनिंग करता हुआ आपको दिख जाएगा। उसके बाद विराट कोहली वन डाउन पे आएगा, लोकेश राहुल चौथे नंबर पे, ईशान किशन, उसके बाद हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। तो कुछ ऐसा प्लेइंग 11 इंडिया का रह सकता है। अब देखो आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर बढ़ते हैं और यहां पर श्रीलंका का प्लेइंग 11 जानना हमारा जरूरी है। जान लेते हैं कौन कौन खिलाड़ी श्रीलंका मतलब श्रीलंका के प्लेइंग 11 में दिखने वाला आपको। तो यहां पर पथुम निशंका और कुशल परेरा दोनों ओपनिंग करता हुआ आपको दिखेगा। कुशल मेंडिस वन डाउन पे आएगा। उसके बाद समरा विक्रमा चौथे नंबर पे, सी आसलंका पांचवें नंबर पे, धनंजय डी सिल्वा और उसके बाद डसुन सनाका, दुनित वल्लागे, उसके बाद महेश ठिकशाना, मथीसा पथिराना और प्रमोद मधुशन। तो यहां पे कुछ ऐसा प्लेइंग 11 श्रीलंका का रह सकता है। अगर इन दोनों टीमों में कुछ भी बदलाव हुआ तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल को पक्का से ज्वाइन करना, क्योंकि टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बहुत ही जरूरी है। आप लोग लेफ्ट जो करते हो ना, ये गलत बात है भाई। टेलीग्राम ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सारे अपडेट्स फ्री में मिलते हैं और आपसे यहां पे कोई चार्ज नहीं किया जाता है। यहां पर मैं सब कुछ फ्री में देता हूं, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। तो यहां पर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो को मिल जाएगा और फर्स्ट कमेंट में भी पिन किया हुआ है, मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन कर लो। देखो यहां पर विकेट की विश्लेषण की बात करें उससे पहले दोस्तों गिब्बे का सवाल पूछ लेता हूं। आज का गिब्बे का सवाल है, बहुत ही सुनहरा सवाल है, जरूर से देखना। विराट कोहली इस मैच में कितने पॉइंट्स देने वाला है, विराट कोहली के fantasy पॉइंट्स कितने होने वाले हैं? बहुत आसान सवाल है, क्योंकि आज विराट कोहली का बल्ला चलने वाला है, इसलिए बोल रहा हूं विराट कोहली इस मैच में कितने पॉइंट्स देने वाले हैं। देखो जब भी मैं fantasy पॉइंट्स पूछता हूं ना, उसके पीछे रीजन है। बहुत सारे लोग समझदार होंगे, समझ जाते होंगे।
क्योंकि मैं उसी खिलाड़ी के बारे में पूछता हूं जो अच्छा करने वाला होता है, जिसकी उम्मीद होती है चलने की, अक्सर आपने देखा होगा। तो विराट कोहली इस मैच में कितने पॉइंट्स देने वाला है, fantasy पॉइंट्स, फटाफट से कमेंट करो, ठीक है ना। चलो यहां पर विकेट की पोजीशन की बात कर लें तो लोकेश राहुल इंडिया की तरफ से और ईशान किशन, ये दोनों खेलते हुए आपको दिख जाएंगे। अब देखो यहां पर हमें इन दोनों में किसको लेना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो यहां पर आप देखोगे लोकेश राहुल 19, 39, उसके बाद 111, तीन मैच अभी तक खेला है, तीनों में ठीक ठाक परफॉर्मेंस आया है। अब हेड टू हेड में 41 का एवरेज है और 58 का एवरेज वेन्यू पे है, तो लोकेश राहुल को मौका मिल अच्छा है, 2 नंबर पे, मतलब चौथे नंबर पे आएगा, तो पूरी अपॉर्चुनिटी है खेलने की, आपको लेके जाना चाहिए, ठीक है ना। ईशान किशन को मेगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ टीमों पे आप लोकेश राहुल को ड्रॉप करके ट्राई कर सकते हो, अगर आप ज्यादा टीम बनाते हो तो, अदरवाइज आपको ट्राई नहीं करना है। चलो श्रीलंका की तरफ से बात कर लें तो कुशल परेरा और यहां पे कुशल मेंडिस, ये दो खिलाड़ी खेलते हुए आपको दिख जाएंगे। अब देखो पिछले मैच में कुशल परेरा खेला है, 17 रन बनाया था, ठीक है। वहीं पे हेड टू हेड में यहाँ पे 19 का एवरेज है, उसके बाद 33 का एवरेज इस वेन्यू पे है, तो कुशल परेरा ओपनिंग करता हुआ दिखेगा आपको, ठीक है ना। लेकिन आप कैसे लेना है कुशल परेरा को वो मैं आपको बता देता हूं। कुशल परेरा को आप क्या करना, कुछ टीमों पे कुशल परेरा को ट्राई करना, कुछ टीमों पे कुशल मेंडिस को ट्राई करना, ज्यादा टीम बनाते हो, ठीक है ना। और कुछ टीमों पे सिर्फ लोकेश राहुल को ट्राई करना है, मतलब कि विकेट कीपर सेक्शन में सिर्फ लोकेश राहुल को देना है, बाकी सबको अपनी टीम से बाहर करना है। मान लो 4 टीम बनाते हो, 3 टीम बनाते हो मान लो, तो एक टीम पे लोकेश राहुल ही सिर्फ रहेगा, दूसरी टीम पे लोकेश राहुल भी रहेगा और कुशल परेरा रहेगा, तीसरी टीम पे लोकेश राहुल रहेगा, कुशल मेंडिस रहेगा। 4 टीम बनाते हो तो लोकेश राहुल को ड्रॉप कर देना, ईशान किशन रहेगा या कुशल परेरा रहेगा या कुशल मेंडिस रहेगा, ऐसे आप कर सकते हो। चलो कुशल मेंडिस की बात करें तो 51, 15, 50 पिछले मैच में बहुत ही शानदार पारी खेला था भाई, ठीक है ना। अब देखो यहां पर हेड टू हेड में 20 का एवरेज है और वेन्यू पे 54 का एवरेज है, तो हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, इस वजह से मैं बोल रहा हूं कुशल मेंडिस को आप अपनी टीम से बाहर भी कर सकते हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर बढ़ते हैं और बैटिंग सेक्शन में देख लेते हैं। तो इंडिया की तरफ से भाई हाय हाय हाय, इंडिया की तरफ से आज किसका बल्ला चलने वाला है तीनों में से, फाइनली ये जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहां पे समझना कि आज रोहित शर्मा का बल्ला चलेगा या शुभमन गिल का या विराट कोहली का, ये तीनों का बल्ला में से किसका बल्ला चलने वाला है, तो ये जानना जरूरी है। तो देखो दोस्तों, मैं आपको कहूंगा शुभमन गिल पे आप रिस्क लेकर ड्रॉप कर सकते हो, कुछ टीमों पे शुभमन गिल को आप ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन रोहित शर्मा जब फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करे फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करे तो ज़्यादा टीमों पे रखना है, सेकेंड इनिंग में बैटिंग करे तो आपको एक दो टीम पे ट्राई करना है, क्योंकि सेकेंड इनिंग में ज़्यादा चांसेस है नहीं चलने के। फर्स्ट इनिंग में चलेगा, फर्स्ट इनिंग में चलेगा, ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है ना। तो रोहित शर्मा इंपॉर्टेंट हो सकता है। उसके बाद शुभमन गिल को जैसा मैंने बताया कुछ टीमों पे आपको ड्रॉप करके चलना है, क्योंकि लगातार चल रहा है भाई, लगातार चल रहा है, बंदा कभी तो रुकेगा। तो मेगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से यही रिस्क आपको अच्छे लेवल पे, अच्छे रैंक पे ले जाता है। तो आपको ये रिस्क कुछ टीमों पर लेना है, शुभमन गिल को ड्रॉप करना है, क्योंकि बहुत सारे लोग, ज़्यादातर लोग शुभमन गिल को ट्राई करेंगे आज की अपनी टीम में, ठीक है। आपको कुछ टीमों पर ड्रॉप करना है। अब विराट कोहली का बल्ला आज तो धमाका चलने वाला भाई, बहुत जबरदस्त चलने वाला है। अब हेड टू हेड में यहाँ पे 62 का एवरेज है, उसके बाद 107 का एवरेज वेन्यू पे है। आज विराट कोहली का बिल्कुल बाहें खुली होगी, हाथ खुला होगा, आज धमाका चलेगा, छक्का पे छक्का, चौका पे चौका। आज विराट कोहली रुकने वाला नहीं है, तो आपको भी रुकना नहीं है। हर टीम में विराट कोहली को लेके जाना है और विराट विराट होगा आज, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों श्रीलंका की तरफ से बात कर लें तो पथुम निशंका और समरा विक्रमा और सी आसलंका, ये तीनों खेलने वाले हैं। तो आज इन तीनों में से कौन फ्लॉप जाने वाला है और किसको आप अपनी टीम में रख करके अच्छे पॉइंट्स को गेन कर सकते हो, तो ये जानना जरूरी है। पथुम निशंका की बात करें 29 रन, उससे पहले 6, उससे पहले 40। अब हेड टू हेड में 39 का एवरेज है, वहीं पे 37 का एवरेज है। तो देखो जब पथुम निशंका इंडिया के अगेंस्ट अच्छा करता है, ये चीज ध्यान में आपको रखना है, तो कुछ टीमों पे ड्रॉप कर देना, कुछ टीमों पे लेके जाना, डिफरेंशियल वाइज आप लेके जा सकते हो, चूंकि इंडिया के खिलाफ अच्छा करता है, ठीक है। अब देखो समरा विक्रमा की बात करें तो पिछले मैच में 48 रन बनाए, उससे पहले 17, उससे पहले 13, उससे 93, उससे पहले 3, 54, इस तरह से है। 29 का एवरेज इंडिया के खिलाफ है हेड टू हेड में, उसके बाद वेन्यू पे 53 का एवरेज है। तो Samarawickrama mega grand league के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो सकता है, ठीक है ना, ये चीज ध्यान में रखना। सी आसलंका यहां पे देख सकते हो 49, 22, 4 विकेट, 10, तो यहां पे देखो 26 का एवरेज है और 4 विकेट है इंडिया के खिलाफ। 4 विकेट लेके गया था जब इंडिया के साथ मैच हुआ था पिछला, ठीक है। उसके बाद वेन्यू पे यहां पे आप देखोगे तो 54 का एवरेज है और 5 विकेट लेके गया हुआ है। तो सी आसलंका भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। लेकिन अब ये तीनों खिलाड़ी के बारे में जो बोल रहा हूं, जैसे कि पथुम निशंका को जब आप ड्रॉप करोगे ना तो वहां पे आप ट्राई करना सी आसलंका को, वहां पे ट्राई करना समरा विक्रमा को। जब समरा विक्रमा को आप ड्रॉप कर रहे हो तो सी आसलंका को ट्राई करना, ऐसे कर सकते हो, डिफरेंशियल वाइज अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हो, ठीक है ना। ज्यादा से ज्यादा 2 खिलाड़ी लेके जाना एक टीम पे, या फिर एक भी लेके जा सकते हो, एक भी खिलाड़ी लेके जा सकते हो, लेकिन तीनों को ट्राई करना है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पे बढ़ते हैं। और यहां पर ऑलराउंडर सेक्शन में जाने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, आगे एक और गिववे का सवाल आने वाला है, आज बिल्कुल अलग सवाल है, ठीक है ना, तो जरूर से बने रहना, ठीक है। चलो यहां पर हम जान लेते हैं दोस्तों, इंडिया की तरफ से ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा और अक्षर पटेल, ये तीनों खेलता हुआ आपको दिखेगा। अब देखो यहां पर Hardik Pandya head to head में 12 का एवरेज है बैटिंग से, उसके बाद 13 विकेट से लेके 15 मैच में गया हुआ है। वेन्यू पे यहाँ पे 10 का एवरेज है बैटिंग से, 6 मैच में 6 विकेट लेके गया हुआ है। तो हार्दिक पांड्या को कुछ टीमों पे आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, कुछ टीमों पे, सारे टीम पे लेके नहीं, सारे टीम पे नहीं करना, कुछ टीमों पे ड्रॉप करके लेके जाना। यहाँ पे डिफरेंशियल वाइज आपको लेके जाना है। जैसे कि यहां से आप क्या कर सकते हो, दो खिलाड़ी, जैसे कि ये तीन है ना, इसमें से दो खिलाड़ी आप कुछ टीमों पे लेके जाना, तीन लेके नहीं जाना है, तीनों को लेके नहीं जाना साथ में, ज्यादा से ज्यादा दो को लेके जाना है, या फिर आप कुछ टीमों पे एक को भी लेके जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद रविंद्र जडेजा की बात करें, 7 रन 1 विकेट, 4 रन 2 विकेट, इस तरह से है। हेड टू हेड में देखोगे 38 का एवरेज बैटिंग से है और 29 में 27 विकेट लेके गया हुआ है। वेन्यू पे 4 मैच में यहाँ पे 3 विकेट लेके गया हुआ, 35 का एवरेज है। तो जडेजा का अच्छा रिकॉर्ड है, तो यहाँ पे जडेजा अच्छा कर सकते हैं भाई, ठीक है। अब देखो अक्षर पटेल पिछले मैच में 42 रन का एक शानदार स्कोर बनाया था, एक विकेट भी लिया था, उससे पहले 26 रन बनाया था। यहाँ पे देख सकते हो 13 मैच में 95 रन बनाया, 23 का एवरेज है और 18 विकेट लेके गया हुआ है हेड टू हेड में। और वेन्यू पे 3 मैच में 2 विकेट लेके गया हुआ, 34 का एवरेज है। तो अक्षर पटेल भी इस मैच में इंपॉर्टेंट हो सकता है मेगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये चीज ध्यान में रखना। अब देखो श्रीलंका की तरफ से धनंजय डी सिल्वा, उसके बाद दसुन सनाका और वल्लागे। देखो मैं इन तीनों में आज आपको बताऊंगा, वल्लागे को अक्सर लोग लेके जाएंगे, ज्यादातर लोग लेके जाएंगे, लेकिन मैं ड्रॉप करने वाला हूं। आपको इससे पहले वीडियो में मैंने बताया था कि वल्लागे को लेके जाना है, लेकिन अब मैं बोल रहा हूं आपको मेगा ग्रैंड लीग को जीतने के लिए वल्लागे को ड्रॉप करना चाहिए, क्योंकि लगातार चल रहा है, ठीक है ना। पिछले, हालांकि ये पिछले मैं एक ही विकेट ले आया था पिछले मैच में, लेकिन वल्लागे इस मैच में मुझे लगता है कि नहीं चलने वाला, क्योंकि इंडिया समझ चुकी है, इंडिया की टीम समझ चुकी है कि कैसे खेलना है, ठीक है ना। तो बहुत ही आसान तरीके से वल्लागे को इस मैच में खेला जा सकता है, ठीक है। तो वल्लागे को आप ज्यादा से ज्यादा एक टीम पे ट्राई कर लेना, अदरवाइज आप सारी टीम पे ड्रॉप कर देना, ठीक है ना। यहाँ पे धनंजय डी सिल्वा को आप ट्राई कर सकते हो, उसके बाद सनाका इस मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना, इन दोनों में से आप ट्राई करना, ठीक है ना। धनंजय डिसिल्वा और दसुन सनाका, इन दोनों में से आप ट्राई कर सकते हो। चलो ऑलराउंडर सेक्शन में हम देख लिए और यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में आ जाते हैं, जो सेक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सेक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको एक एक खिलाड़ी के ऊपर समझना है। देखो कुलदीप यादव को तो हर हाल में लेके जाना है भाई, ठीक है ना। इस मैच के लिए फिर से अच्छे खासे विकेट से लेके दे सकता है। 10 मैच में 18 विकेट्स, वेन्यू पे 6 मैच में 14 विकेट्स, गजब है भाई। जसप्रीत बुमराह को भी लेके जाना है। उसके बाद मोहम्मद सिराज को आप कुछ टीमों पर ड्रॉप करके चल सकते हो, लेकिन आप चाहो तो कुछ अगर ज़्यादा टीम बनाते हो तो आप 2-3 टीम पे तीनों को लेके जाना, ठीक है ना। हेड टू हेड में सिराज का यहाँ पे देख सकते हो 4 मैच में 10 विकेट है, वेन्यू पे 2 मैच में 1 विकेट है, तो हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है इसका, ठीक है ना। 4 मैच में 10 विकेट है, तो सिराज भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, तीनों खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कुछ टीमों पे तीनों को लेके जाना है और कुछ टीमों पे सिर्फ 2 को लेके जाना है, ठीक है। अब देखो श्रीलंका की तरफ से एम टिक्शाना लगातार चल रहा है, इसको तो लेके जाना ही है। एम टिक्शाना को विकेट्स मिलेगा, एक मैच में 1 विकेट है हेड टू हेड में, उसके बाद 7 मैच में 12 विकेट है वेन्यू पे। अब देखो यहाँ पे पथिराना 3 विकेट लेके गया पिछले मैच में, यहाँ पे हेड टू हेड में एक मैच में 0 विकेट है। पथिराना को विकेट से मिल सकता है इस मैच में, क्योंकि इंडिया ने पिछले मैच में पथिराना को बहुत ही धोया था, बहुत ही रन बनाया था पथिराना के बॉल पे। हो सकता है कि इस मैच में रन बनाने के चक्कर में कोई कैच दे दे, ठीक है ना। तो पथिराना इस मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। कुछ टीमों पे आप ट्राई कर सकते हो, कुछ टीमों पे ड्रॉप करके आप मधुसन के साथ जा सकते हो। तो ये चीज़ बॉलिंग सेशन का मैंने बता दिया। अब दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूं प्लेयर बैटल, उससे पहले गिववे का सवाल पूछ लेता हूं। आज का गिववे का सवाल है, विराट कोहली कितने सिक्स मारेगा और कितने चौका मारेगा? ये दोनों सवालों का जवाब आपको देना है। विराट कोहली कितने छक्का मारेगा और कितने चौका मारेगा, ये दोनों सवाल का जवाब आपको कमेंट में देना है। जाओ फटाफट से कमेंट करना स्टार्ट कर दो और इस वीडियो को भाई इतना वायरल करो ना जो सारा सिस्टम ही हैंग कर जाए, ठीक है ना। जाओ फटाफट से वीडियो को अपने दोस्तों में वायरल कर दो, ठीक है। चलो यहां पर देख सकते हो, अगर इसको मैं एक एक करके बताना शुरू करूं ना भाई तो ये बहुत लंबा हो जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट आप लेकर के एक यूनिक टीम क्रिएट कर सकते हो, क्योंकि प्लेयर बैटल से ये पता चल जाएगा कि कौन ऐसा बॉलर है जो किस बैट्समैन को डोमिनेट करता है और कौन ऐसा बैट्समैन है जो किस बॉलर के आगे स्ट्रगल करता है। तो ये फाइनली आपको पता चलने वाला है। तो जाओ फटाफट से ये देख लो सारा, ठीक है ना, और इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलो हम आगे बढ़ते हैं। यहां पर यहां पर ओवर बॉलर बाय बॉलर्स, आगे देखो, आगे दो टीम भी आने वाली है जो बहुत ही यूनिक टीम होने वाली है आपके लिए, ठीक है ना। यहां पे जान लेते हैं ओवर बॉलर बाय बॉलर्स, कौन ऐसा बॉलर है जो इंडिया की तरफ से स्टार्टिंग ओवर करेगा, कौन ऐसा बॉलर है जो पावर प्ले में आएगा, डेथ ओवर कौन करने वाला। देखो स्टार्टिंग ओवर जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज, ये दोनों स्टार्टिंग ओवर करता हुआ दिखेगा। पावर प्ले में जसप्रीत बुमराह और हार्दिक पांड्या आएगा। Death over Hardik Pandya, Bumrah, Kuldeep Yadav, Mohammed Siraj, ये चारों डेथ ओवर करता हुआ दिखेगा। अब देखो श्रीलंका की तरफ से प्रमोद मधुशन और टिक्शाना, ये दोनों स्टार्टिंग ओवर करेगा। पावर प्ले में प्रमोद मधुशन और सनाका, ये दोनों पावर प्ले में नजर आएंगे। डेथ ओवर पथिराना, मधुशन और बल्लागे, ये तीनों डेथ ओवर करता हुआ आपको दिख जाएगा। तो अब इसके अकॉर्डिंग अपनी टीम में आप बॉलर्स को बड़े आसानी से इजीली कंसिडर कर सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं, हम देख लेते हैं टीम क्या है आज की। तो देखो आज की ये सेफ टीम है, ये सेफ टीम है। सेफ टीम में हमने किस किस को लिया हुआ है, आगे मैं आपको ट्रम्प कार्ड पे और सीबीसी का राइट कंटेंडर भी बताने वाला हूं, तो बिल्कुल तैयार रहना, ठीक है। देखो यहां पे कुशल मेंडिस को विकेट कीपर सेक्शन में हमने लिया हुआ है। अब यहां पे विकेट कीपर सेक्शन में लोकेश राहुल को हमने लिया हुआ है, विराट कोहली को बैटिंग सेक्शन में लिया हुआ है, रोहित शर्मा को लिया हुआ है, शुभमन गिल को लिया हुआ है, सी आसलंका को लिया हुआ है। यहां पर शुभमन गिल को आप ड्रॉप भी कर सकते, रिस्क ले सकते हो ड्रॉप करने का, जैसा कि मैंने वीडियो में बताया। हार्दिक पांड्या को लिया हुआ, शनाका को लिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे जसप्रीत बुमराह को बॉलिंग सेक्शन में लिया हुआ है, एम तीक्षणा को लिया हुआ, कुलदीप यादव को लिया हुआ है। तो कुछ ऐसा ये सेफ टीम है, इसके साथ आप जा सकते हो। अब देखो यहां पर रिस्की टीम में क्या किया हुआ है, लोकेश राहुल को लिया हुआ है, मैंने के मेंडिस को भी ड्रॉप किया हुआ है और परेरा को भी ड्रॉप किया हुआ है, ठीक है, और ईशान किशन को भी ड्रॉप किया हुआ है। यहाँ पे विराट कोहली को हमने लिया हुआ है बैटिंग सेक्शन में, रोहित शर्मा को लिया हुआ और यहाँ पे शुभमन गिल को हमने ड्रॉप किया हुआ है। पी निशंका को यहाँ पे हमने लिया हुआ है और सी आसलंका को लिया हुआ है। हार्दिक पांड्या को लिया हुआ है, यहाँ पे डिसिल्वा को लिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे जसप्रीत बुमराह को लिया हुआ है, एम तीक्षणा को लिया हुआ है, पथिराना को लिया हुआ है, उसके बाद कुलदीप यादव को लिया हुआ है। देखो एक चीज यहाँ पे कर सकते हो आप, पी निशंका की जगह आप समरा विक्रमा को भी ट्राई कर सकते हो, या फिर सी आसलंका की जगह समरा विक्रमा को भी आप ट्राई कर सकते हो। धनंजय सिल्वा की जगह आप डसून सनाका को ट्राई कर सकते हो, हार्दिक पांड्या की जगह आप आर जाडेजा को ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये चीज आपको मैंने बता दिया। अब देखो ट्रम्प कार्ड प्लेयर कौन कौन हो सकता है, तो आज के मैच में ये D Shanaka trump card player आपके लिए साबित हो सकता है, ठीक है ना। उसके बाद ट्रम्प कार्ड प्लेयर आपके लिए एम ठिकशाना आज के मैच में साबित हो सकता है, ठीक है ना। अब देखो यहां पर C Asalanka trump card player आपके लिए साबित हो सकता है। ये तीन खिलाड़ी ट्रम्प कार्ड प्लेयर साबित हो सकते हैं। अब दोस्तों मैं सीबीसी का कंटेंडर आपको बता देता हूं। तो सीबीसी का कंटेंडर यहां पे आप बना सकते हो विराट कोहली को, ठीक है, रोहित शर्मा को ट्राई कर सकते हो जब फर्स्ट इनिंग में रोहित शर्मा बैटिंग करे तो उस कंडीशन में, ठीक है ना। यहां पर आज के इस मैच में कुलदीप यादव को ट्राई कर सकते हो, जसप्रीत बुमराह को ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना। शुभमन गिल को आप भूले से भी ट्राई मत करना सीबीसी, ठीक है ना, इस मैच में। अब देखो यहां यहां पर एक चीज आपको मैं बता दूं, ज्यादा रिस्क टेकर हो आप, ज्यादा रिस्क टेकर हो तो धनंजय डिसिल्वा को आप ट्राई कर लेना आज के इस मैच में। CBC ज्यादा रिस्क टेकर हो, लेकिन एक टीम पर ट्राई करना, ज्यादा पे मत करना, ठीक है ना। चूंकि मुझे ऐसा लगता है कि आज के इस मैच में धनंजय डिसिल्वा हो सकता है कि आपको बैटिंग से पॉइंट्स दे और बॉलिंग से भी आपको अच्छे खासे पॉइंट्स दे दे, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर पसंद आए तो एक लाइक करके जरूर से जाना और कमेंट सेक्शन में अपना सुझाव जरूर से देना। वीडियो आपके लिए कैसी रही अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना ताकि इस वीडियो का फायदा सब लोग उठा सके। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.